हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे Tandoori chicken gravy. तो चलिए इसकी Recipe देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हाफ़ के जी चिकन ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना और इसे सिर्फ मैरिनेट करके नमक ही लगाकर आधे घंटे तक रख देंगे या पंद्रह बीस मिनट भी आप रख सकते हो। फिर एक पैन में एक बटर क्यूब डालेंगे। आपके पास अगर ये नहीं है तो आप एक वन टेबलस्पून बटर ऐड कर सकते हैं। फिर इसमें हम सारा चिकन ऐड कर देंगे। सिर्फ इसे हाई फ्लेम पे हम सिर्फ ब्राउन स्पॉट्स आने तक ही Cook करेंगे और इसे हाई फ्लेम पे ही Cook करेंगे। इसे पूरी तरह से Cook नहीं करेंगे। सिर्फ इस पर देखिए इस तरह से ब्राउन स्पॉट्स जब आने लग जाए अच्छी तरीके से, जब तक इस इसे Cook कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे। अभी हम ये एक बड़ी प्याज ले लेंगे, दो बड़े टमाटर और पाँच से छः लहसुन और अदरक थोड़ा सा और आठ से दस काजू और तीन इलायची, ये सब हम जार में ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे और थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे। हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, हाफ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। लाल मिर्च आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना। फिर उसी पैन में हम तेल ऐड करके तीन चम्मच इसमें हम सारी ग्रेवी जो है, जो हमने पेस्ट रेडी कर लिए थे वो सारा इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी भी जार में डालकर इसमें ऐड करेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा नमक ऐड करेंगे। नमक आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करना। ये पाव चम्मच नमक है। और अच्छे से इसे भूनेंगे दो से तीन मिनट तक। और अब हम गैस लिड लगाकर इसे थोड़ा पकने देंगे कि जब तक ऑयल सेपरेट हो जाए इस तरह से मीडियम फ्लेम पे। और अब हम लिड हटाकर ये देखिए इस तरह से इसे थोड़ा भून लेंगे और इसमें दो चम्मच दही ऐड कर देंगे और दही को गैस की फ्लेम स्लो करके ऐड करेंगे और इसे अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे। और अब हम थोड़ा और कलर के लिए फूड कलर ऐड कर देंगे। आप लोग चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से छोटा जो बाउल है वो स्मॉल मिनी बाउल उतना हम दूध ऐड कर देंगे और इसे स्टर करते ही रहेंगे, यानी कि चलाते ही रहेंगे। अब हम इसमें सारा चिकन ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे।
चिकन ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम half tablespoon chaat masala powder add करेंगे और एक चम्मच भुनी हुई क्रश की हुई कसूरी मेथी ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को अभी हाई ही रख, हाई कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे दो से तीन मिनट तक। और इसे अब हम लिड लगाकर पाँच मिनट तक पका लेंगे। जो हमारा चिकन अगर जो Cook नहीं हुआ है थोड़ा बहुत, वो गैस की फ्लेम स्लो करके पाँच मिनट तक पका लेंगे तो उसमें Cook हो जाएगा। अभी पाँच मिनट बाद ढक्कन हटा देंगे, ऑयल सेपरेट हो गया है। इसे अच्छे से अभी दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। ये देखिए अच्छे से इसमें अब हम भून कर इसमें फ्रेश क्रीम ऐड कर देंगे, दो से तीन चम्मच फ्रेश क्रीम ऐड करके। आप लोग मलाई भी इसके जगह ऐड कर सकते हैं। फ्रेश क्रीम ऐड करके एक से दो मिनट तक ही Cook करेंगे। फिर इसमें हरा धनिया डालकर गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। अब हम एक चारकोल यानी कि कोयला अच्छे से गर्म करके कटोरी में रख देंगे और घी डालकर इसमें एक अच्छा स्मोकी फ्लेवर के लिए अब हम ढककर इसे रख देंगे थोड़ी देर कि इसमें अच्छा से एक स्मोकी फ्लेवर आ जाए। और ये देखिए इसमें अच्छे से फ्लेवर आ चुका है। अब हम निकाल लेंगे कोयला यानी कि चारकोल और ये हमारा चिकन Tandoori gravy रेडी हो गया है। और अगर आप लोगों को हमारी रेसिपीज़ ऐसी अच्छी लगती है तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें।